हेलो एवरीवन, नाम amit tiwari from tiwari.net और Google Ads की सीरीज के इस पार्ट में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Conversion Tracking को। कैसे आप Conversion Tracking को अपने एड कैंपेन में यूज कर सकते हैं, किस तरह से सेटअप कर सकते हैं और कैसे आप Conversion Tracking को यूज करके बेटर परफॉर्मिंग एड्स को बना सकते हैं। पूरी प्रोसेस अपने आप में टेक्निकल साउंड कर रही है, लेकिन जब मैं इसे कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाऊंगा तो ये बिल्कुल भी मिस्ट्री नहीं रह जाएगी, बल्कि इसे जानना आपके लिए हिस्ट्री हो जाएगा। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और Conversion Tracking को अच्छे से समझते हैं। ओके, तो हम आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और यहाँ पर आपको बहुत सारी विंडोज दिखाई दे रही होंगी। It's fine, we are going to create a very important thing which is called conversion tracking. Okay, conversion tracking को सेटअप करना क्यों जरूरी है, पहले थोड़ी सी थॉट प्रोसेस को भी सोच लेते हैं। सी, Google Ads एक डेटा ड्रिवन प्लेटफॉर्म है। It's not a simple barter system जहां पर आप गए, आपने थोड़े से पैसे पकड़ाए और आपने बोला कि भाई मुझे इतने सारे ऐड दिखाने हैं और गूगल जाकर ऐड दिखाना शुरू कर दे। सिर्फ इतना नहीं होता है। Google Ads एक स्मार्ट प्लेटफॉर्म है जो आपको सही टाइप की ऑडियंस दिखाना चाहता है। और ये सही टाइप की ऑडियंस क्या होती है कौन बताएगा Google Ads को? आप नहीं बता सकते, गूगल खुद से डिसाइड करता है। सो गूगल बेसिकली देखता है कि जब आप एक ऐड बना रहे हैं और आपके ऐड का जो भी पर्पस है, जो भी गोल है, क्या वो पूरा हो रहा है। सो हम मान लेते हैं कि यहाँ पर आप एक ऐड रन कर रहे हैं और इस ऐड का एक लैंडिंग पेज है, राइट? और इस लैंडिंग पेज पर आने के बाद जब भी कोई यूजर एक फॉर्म फिल करता है मेरी तरह, जैसे ही सेंड मैसेज बटन पर क्लिक करता है, वो किसी एक थैंक यू पेज पर, किसी भी एक कन्वर्जन पेज पर विजिट करता है। यहाँ, यहाँ पर इस डेमो के केस में ये Contact Us वाला पेज है। सो आपके ऐड का सेटअप कैसा होगा? जब आपके ऐड पर आपसे लैंडिंग पेज पूछा जाएगा या एक डेस्टिनेशन पेज आपसे पूछा जाएगा तो आप इस पेज को प्रोवाइड करेंगे। इस पेज का यूआरएल आप अपने ऐड में एज लैंडिंग पेज या एज फाइनल पेज आप दिखाएंगे। लेकिन आपका कन्वर्जन कहाँ हो रहा है? आपका कन्वर्जन हो रहा है इस थैंक यू पेज के ऊपर, जहां पर यूजर पहुंच रहा है इस फॉर्म को फिल करने के बाद। अगर कोई आपके फाइनल पेज पर, आपके लैंडिंग पेज पर आता है तो वो कहाँ आएगा? आपके इस Contact Us पेज पर। क्योंकि अगर आया है लैंडिंग पेज पर, वो अपने आप में खास बात नहीं है। खास बात क्या है कि आपके लैंडिंग पेज पर आने के बाद फॉर्म भी फिल करे। फॉर्म फिल करने के बाद उसे कौन सा पेज दिखाई दे रहा है? ये Contact Us पेज। तो अगर अब हम Google Ads के पास ये इंफॉर्मेशन पास ऑन करें कि जब भी आपके ऐड पर क्लिक करने के बाद कोई मेरे लैंडिंग पेज पर आता है, लैंडिंग पेज पर आने के बाद फॉर्म को फिल करता है, तो वो इस Contact Us पेज पर, इस कन्वर्जन वाले पेज पर पहुंच रहा है। जैसे ही गूगल के पास ये इंफॉर्मेशन पास ऑन हो जाएगी तो वो समझ जाएगा कि कौन सा यूजर है जो इस लैंडिंग पेज पर आया और कन्वर्ट हो गया, यानी कि उसने फॉर्म फिल कर दिया। अगर ये इन्फॉर्मेशन गूगल के पास पहुंच जाएगी तो वो सेम उसी तरह के लोगों को आपके ऐड और भी दिखाएगा।
राइट। ये होगा Google Ads के लिए मोटिवेशन, उसे पता लग जाएगा कि भाई इस तरह का पर्सन कन्वर्ट हो रहा है, मुझे इसी तरह के और लोग ढूंढ कर लाने हैं, और तब आपका गूगल एड सही परफॉर्म करता है। जो भी लोग कन्वर्जन एक्शन को सेट नहीं करते हैं उनका गूगल एड कभी भी अच्छी तरह से परफॉर्म नहीं करता है। ना एक बड़ा सिंपल सा एग्जांपल था कि लैंडिंग पेज पर आए और कॉन्टैक्ट फॉर्म मिल गया। यहाँ पर कई बार ऐसा होता है कि वहाँ पर you know कोई प्रोडक्ट वाला पेज था, उस प्रोडक्ट को परचेज करना था, तो ये सब कुछ बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड भी हो सकता है। लेकिन अभी क्योंकि ये पहला वीडियो है कन्वर्जन वाला, हम यहाँ पर एक सिंपल सा कन्वर्जन सेटअप करके देखते हैं, ठीक है। ये गूगल टैग मैनेजर का विंडो गलती से नहीं खुला है, इस गूगल एड टैग मैनेजर को हमें सेटअप भी करना है, इस पर भी कन्वर्जन एक्शन सेटअप होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले क्रिएट बटन पर क्लिक करते हैं और पहली बार कैंपेन की जगह कन्वर्जन एक्शन पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। बड़ा सिंपल सा तरीका, वैसे आप यहाँ पर ऊपर भी सर्च कर सकते हो, बट क्यों ही करना है, सिंपल तरीके से हो जाता है तो हो जाता है, अच्छी बात है। यहाँ पर आकर थोड़ा सा विंडो को लोड होने देते हैं, कैचअप होने का टाइम लगता है कभी कभार गूगल को। अब यहाँ पर आपको चार तरह के कन्वर्जन दिखाई दे रहे हैं, वेबसाइट है, ऐप है, फोन कॉल है और इंपोर्ट है। इंपोर्ट यानी कि आप गूगल एनालिटिक्स से भी कन्वर्जन एक्शन को इंपोर्ट कर सकते हैं। सो अगर आपने गूगल एनालिटिक्स के वीडियोस को सही से फॉलो किया है तो आप मे बी वहां से इसे इंपोर्ट कर सकते हैं, राइट। बट अभी राइट नाउ हम फिलहाल डायरेक्ट तरीका अप्रोच यूज करते हैं जो है वेबसाइट। यहाँ वेबसाइट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। इससे आप ऑनलाइन सेल को ट्रैक कर सकते हैं, लिंक पर क्लिक को ट्रैक कर सकते हैं, साइन अप को ट्रैक कर सकते हैं, इवन पेज व्यूज को भी ट्रैक कर सकते हैं। यहाँ पर जब मैं फॉर्म को फिल कर रहा हूँ तो मैं डिपेंड कर रहा हूँ कि जब ये Contact Us वाले पेज पर आ जाएगा तब हम इसे कन्वर्जन मानेंगे। लेकिन हम इसे ऐसे भी ट्रैक कर सकते हैं कि जैसे ही यूजर ने फॉर्म को फिल किया, यहीं पर सक्सेस वाला मैसेज आ जाए और फॉर्म फिल होते ही हमें तुरंत ही अपने आप पता लग जाए। वो क्लीन तरीका भी यूज कर सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन है। ये किसी भी एक पर्टिकुलर पेज पर पहुंचने के बाद ट्रैक कर लेना, ये थोड़ा सा यूजर फ्रेंडली ईजी तरीका है। और एक बार यूजर को नया पेज दिखा दो, अच्छी बात है। तो हम आ जाते हैं यहीं पर वापस Google Ads पर, मैं इधर उधर विंडोज पर भटक रहा हूँ और सबसे पहले मुझे अपनी वेबसाइट का यूआरएल ऐड करना हुआ यहाँ पर, ताकि Google Ads एक बार पूरा इस पेज को, इस वेबसाइट को स्कैन करके तसल्ली कर ले कि इसमें कहीं और कोई कोड पहले से तो नहीं लगा। यहाँ पर हमने वेबसाइट का यूआरएल ऐड किया और स्कैन बटन पर क्लिक कर दिया। ओके, अब यहाँ पर हो सकता है कि आपको अगर आपकी वेबसाइट पर पहले से कोई कोड वगैरह पड़ा हो तो आपको यहाँ पर दिखाई दे, नहीं तो सबसे नीचे आपको ये ऐड कन्वर्जन एक्शन मैनुअली का ऑप्शन तो मिलेगा ही मिलेगा, इस पर क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। और अब हमें कन्वर्जन एक्शन को यहीं से सेटअप करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको जो दिखाई दे रहा है ये है कैटेगरी, ऊपर ये वार्निंग दिखाई दे रही है, इसका मतलब सिर्फ इतना है कि यहाँ से अगर आप सेट कर लेते हो ना कन्वर्जन एक्शन कुछ भी, तो ये सिर्फ यहीं से काम नहीं चलेगा, वेबसाइट पर जाकर सेटअप भी करना पड़ेगा, है ना। वेबसाइट पर भी सेटअप करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जो भी कर रहे हो सब गूगल के विंडो पे कर रहे हो, अपनी वेबसाइट पर जाकर प्रूव करना पड़ेगा ना। कैसे Google Ads को पता लगे कि भाई एक्चुअली में कोई Contact Us पर आया है, कुछ तो करना पड़ेगा जुगाड़। तो यहाँ पर गोल्स एंड एक्शन ऑप्टिमाइजेशन में कैटेगरी सेलेक्ट करो पहले, यानी कि किस टाइप की चीजों को आप ट्रैक करो। परचेज ट्रैक कर रहे हो, गूगल यूजर बिहेवियर को ट्रैक कर रहे हैं ना, तो आप परचेज को ट्रैक कर रहे हो या एड टू कार्ट को ट्रैक कर रहे हो, या बिगिन चेकआउट ट्रैक कर रहे हो, या फिर सब्सक्राइब बटन इसको ट्रैक कर रहे हो, किस टाइप का एक्शन एक्टिविटी ट्रैक कर रहे हो। अगर आप ई कॉमर्स वेबसाइट पर ट्रैक करने जा रहे हो और आप परचेज बटन यानी कि जब कोई परचेज कर लेता है उस इवेंट को आप ट्रैक करना चाहते हो, तो परचेज को डायरेक्टली सेलेक्ट करना पड़ेगा।
लेकिन उसकी जगह अगर आप सिर्फ कार्ट में ऐड करने को ट्रैक करना चाह रहे हो तो ऐड टू कार्ट सेलेक्ट करो, या फिर कोई ऐड में कार्ट में ऐड करने के बाद चेकआउट पेज पर चला जाता है तो बिगिन चेकआउट को ट्रैक करना पड़ेगा। तो ये सेल्स वाली कैटेगरी में, इसके बाद लीड्स वाली कैटेगरी में भी आ जाता है कि अगर कॉन्टैक्ट फॉर्म कोई फिल कर देता है, कॉन्टैक्ट पेज पर पहुंच जाता है, या सबमिट लीड फॉर्म पर क्लिक कर देता है, या साइन अप है, रिक्वेस्ट कोड है। लेकिन ये सारी चीजें ना बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर रही हैं, क्योंकि ये एक ही एक्टिविटी के अलग-अलग टाइप है। आपको टेम्पलेट थमाए जा रहे हैं, आपको टेम्पलेट से दूर भागना है, पेज व्यू को पकड़ लो सिर्फ, ठीक है। किसी एक पेज का व्यू होगा तो वही आपका कन्वर्जन मान लिया जाएगा, ठीक है ना। तो हमें यहाँ पर पेज व्यू ही तो देखना है, ट्रैक करना है। Contact Us वाला पेज मेरा विजिट हो जाए, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद जो है कुछ और थोड़े से ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, प्राइमरी एक्शन, इसको यहीं पर ट्रिक रहने देना और कुछ नहीं करना। इसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं कन्वर्जन एक्शन पर, ठीक है। कन्वर्जन एक्शन क्या है कि ये जो पर्टिकुलर अपने आप में कन्वर्जन एक्शन आप सेटअप करो, उसका नाम क्या देना है, तो इसको नाम दे देते हैं फॉर्म विजिट। नाम थोड़ा ऐसा देना है जिसको देखकर कल को आपको याद आ जाए कि हाँ ये किस तरह का कन्वर्जन एक्शन था। तो ये फॉर्म को सबमिट करने के बाद जो विजिट हो रही कॉन्टैक्ट पेज की, यहाँ पर ऐसे ही नाम दे दे, फॉर्म सबमिट कॉन्टैक्ट विजिट, ठीक है। यहाँ पर हंड्रेड कैरेक्टर्स की लिमिट है, शर्माने की जरूरत नहीं, आराम से डिटेल नाम यूज करो। इसके बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है use different value for each conversion या फिर use same value for each conversion. अब ये थोड़ा सा डिफरेंट है, ट्रिकी है। सपोज यहाँ पर कोई Contact Us फॉर्म को फिल करता है, इसके बाद इस पेज पर आता है, लैंडिंग पेज पर कोई भी फॉर्म को फिल करता है और उसके बाद Contact Us पेज पर आता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके हर बार जितनी बार भी लीड फॉर्म फिल किया जाएगा उसकी वैल्यू क्या होगी, सेम है ना। लीड अभी जब आ रही है तो लीड के अंदर तो कोई किसी पर्सन की पर्सनैलिटी दिखाई नहीं दे रही, तो हर एक लीड की वैल्यू आपके लिए एक ही हो गई। तो इसको एक रुपए पर सेट रहने दें। अगर यही हम लोग यहाँ पर परचेज ट्रैक कर रहे होते ना, इसको परचेज को, तो हम यहाँ पर क्या करते, use different value for each conversion करते, क्योंकि हमें नहीं पता किसी प्रोडक्ट की प्राइस क्या है। कोई एक प्रोडक्ट महंगा भी खरीद सकता है, कोई सस्ता भी खरीद सकता है, कोई सौ रुपए का, कोई एक हजार रुपए का, कैसे पता लगेगा। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करते हैं परचेज के केस में, राइट, परचेज या ऐड टू कार्ट या बिगिन चेकआउट, इन सारे के सारे तीनों कैटेगरीज में हम सेलेक्ट करते हैं use different value for each conversion और इसको यहाँ पर वैल्यू देते हैं जीरो। क्यों देते? क्योंकि यहाँ पर हम डिफॉल्ट वैल्यू जीरो डाल देंगे और गूगल टैग मैनेजर पिक कर लेगा वेबसाइट की, जब भी वेबसाइट पे कोई भी परचेज होगी तो वहां की जो प्राइस है ना उस परचेज हुए प्रोडक्ट का, वो हम गूगल टैग मैनेजर के वेरिएबल से खुद पिक कर सकते हैं। I am talking little bit advanced here, okay, थोड़ा सा एडवांस जाकर बात करूं बट समझने की कॉन्टेक्स्ट आपको बिठा देता हूं।
तो अभी फिलहाल के लिए उसे छोड़ देते हैं। हम यहाँ पर क्या सेलेक्ट कर रहे हैं, ट्रैक क्या कर रहे हैं, कन्वर्जन है हमारा पेज व्यू टाइप का, और पेज व्यू में हम लैंडिंग पेज का कन्वर्जन देख रहे हैं। तो लैंडिंग पेज में कितनी भी लीड आएंगी सबकी वैल्यू एक ही होगी और उसको हम एक रुपया असाइन कर देते हैं। और यहाँ पर तीसरा ऑप्शन है don't use a value for this conversion action. अब एक रुपए की वैल्यू हम असाइन कर रहे हैं, डोंट यूज वाला ही कर देते हैं, बट नहीं, गलत होगा। इसलिए गलत होगा क्योंकि Google Ads को थोड़ा मॉनेटरी बेनिफिट दिखाना जरूरी है कि चलो एक रुपए का ही बेनिफिट हो रहा है लेकिन हो रहा है। Google Ads का अपना कौन सा बैंक अकाउंट है जो उसने देखनी है सेविंग, लेकिन कुछ तो वैल्यू आ रही है। जीरो वैल्यू होगी तो फिर फायदा नहीं होगा। तो यहाँ पर एक रुपया दे दिया मैंने। इसके बाद आ रहा है काउंट एवरी वन। अगर एक पर्सन एक बार फॉर्म कर, फिल करता है आपका तो उसकी वैल्यू एक रुपये होगी। अगर एक पर्सन आपका लीड फॉर्म चार बार फिल करता है उसकी आपकी वैल्यू क्या होगी, तो भी तो एक ही रुपये होगी। एक बार, एक बार में एक ही सर्विस ले लेगा, चार पांच तो नहीं लेगा। तो इसे वन पर सेलेक्ट कर देंगे। लेकिन अगर यहाँ पर पेज व्यू की जगह परचेज होता तो यहां पर आप सेलेक्ट करते जीरो, सेकेंड ऑप्शन यूज करके use a different value for each conversion, और ये भी एवरी पर सेट होता। लेकिन अभी बिकॉज हम लोग लैंडिंग पेज के ऊपर जा रहे हैं, पेज व्यू सेलेक्ट करेंगे, यहां पर आ जाएंगे use same value for each conversion, इसको एक रुपए देंगे और यहां पर सेलेक्ट कर लेंगे वन, क्योंकि आप एक लीड फॉर्म का फिल एक यूजर के जरिए एक ही मानना चाहते हो, अलग-अलग नहीं। इसके बाद यहाँ पर तीन चार ऑप्शन अलग-अलग और हैं। क्लिक थ्रू विंडो थर्टी डेज पर सेलेक्ट रहने दो, एंगेज व्यू कन्वर्जन इसको भी तीन दिनों पर रहने दो, व्यू थ्रू कन्वर्जन इसको भी एक दिन पर रहने दो। ये सारी की सारी चीजें ठीक है, हम लोग यहाँ पर डन बटन पर क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, क्लिक कर लिया। इसके बाद नीचे यहाँ पर विंडो दिखाई दे रहा है, एक बटन दिखाई दे रहा है सेव एंड कंटिन्यू, उस पर क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर आपको दो चीजें मिलेंगी काम की। ठीक है, एक तो सबसे पहले ये गूगल टैग यहीं से दिया जा रहा है, हम इस टैग को नहीं यूज करने वाले, इसकी कोई जरूरत नहीं। हम आ जाते हैं गूगल टैग मैनेजर पर। ठीक है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कर देते हैं। गूगल टैग मैनेजर पर आपको दो चीजें नोट करनी, एक तो ये कन्वर्जन आईडी हम यूज करेंगे और दूसरा यूज करेंगे फॉर्म सबमिट कॉन्टैक्ट विजिट। ये जो नाम हमने दिया था अपने कन्वर्जन का, इसका लेबल है ये, ये लेबल हमारे काम आएगा। एक ये, एक ये, दो चीजें सिर्फ काम आनी है, करेक्ट। तो अब हम आ जाते हैं गूगल टैग मैनेजर पर। अब जिसने गूगल टैग मैनेजर नहीं सीखा है अभी तक वो उसकी प्रॉब्लम है। गूगल टैग मैनेजर वाले वीडियोस ऑलरेडी हैं, आप जाकर देखिए वहां से। ठीक है, अब क्योंकि Google Ads की क्लास चले, गूगल टैग मैनेजर तो बताएंगे नहीं, गूगल टैग मैनेजर की वीडियो ऑलरेडी है, डोंट वरी, उनको जाकर वहां पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको कोई भी टैग नहीं दिखाई दे रहा बिकॉज हमने पूरा का पूरा सेटअप नहीं किया, सिर्फ डेमो के लिए है, तो ये अभी आपको ऐसे ही दिखाई दे रहा है, राइट। यहाँ पर न्यू बटन पर क्लिक कर देते हैं और इस टैग को नाम दे देते हैं जी एड्स कन्वर्जन फॉर्म, जो भी है, जो भी नाम आप देना चाहो। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पर टैग कॉन्फ़िगरेशन, टैग कॉन्फ़िगरेशन, किस टाइप का टैग आपको डालना है, Google Ads वाला टैग डालना है, Google Ads सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद Google Ads में भी बहुत सारे अलग-अलग टाइप के यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पर क्या हमें किस टाइप का टैग डालना है, Google Ads Conversion Tracking, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। देखना एक एरर आ जाएगी। एरर आ गई, क्यों आ गई एरर? एरर है कन्वर्जन लिंकर टैग अभी नहीं है। जैसे हम नॉर्मली जब गूगल एनालिटिक्स को कनेक्ट कर रहे होते हैं, गूगल एनालिटिक्स को यूज करते हैं, उसके टैग को यूज करते हैं, तो हमें अपना गूगल का एक टैग डालना पड़ता है। वैसे यहाँ पर कन्वर्जन लिंकर टैग भी लगाना पड़ेगा, सिर्फ एक बार लगाना पड़ेगा, बार बार नहीं, लेकिन एक बार तो लगाना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर क्रिएट बटन पर यहीं पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है, ये काम यहीं पर इसी विंडो पर हो जाएगा। यहाँ पर हमने जल्दी से क्लिक कर दिया, ठीक है, ये कन्वर्जन लिंकर अपने आप ही यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है, ठीक है, ये अपने आप सेलेक्ट हो गया। अब यहाँ पर बस एक काम करना है, खाली इसको हटाना पड़ेगा, ठीक है, इसको हमने क्लिक कर दिया और यहाँ पर इसको हटा देते हैं, ये नहीं चाहिए हमें, इसकी जगह ट्रिगर हो जाएगा इनिशियलाइजेशन ऑल पेजेस, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, इसको हम नाम दे देते हैं कन्वर्जन लिंकर, ठीक है, सिर्फ ये नाम दिया, सेव कर देते हैं। यहाँ पर आप ग्रीन टिक दिखाई देगी, सिर्फ एक बार करना होता है काम, बार बार नहीं करना होता है। अब इसके बाद यहाँ पर आपसे क्या मांग रहा है, कन्वर्जन आईडी। कन्वर्जन आईडी कहाँ से आ जाएगी, ये वाली है कन्वर्जन आईडी, ठीक है, कॉपी कर लिया, देखो मैंने शॉर्टकट दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। इसके बाद दूसरा है कन्वर्जन लेबल, सिर्फ यही पेस्ट करना है, ये वाला कॉपी करना है, ये ऊपर वाली लाइन नहीं जाएगी, ये वाली जाएगी, ठीक है। कन्वर्जन लेबल्स पर आ जाते हैं, फिर उल्टी विंडो पकड़ लेता हूँ, कन्वर्जन लेबल ये आ गई यहाँ, ठीक है, इतना कर दिया बस खाली, अब आगे और कुछ नहीं करना, बाकी सब ऐसे ही बना रहने दो। इसके बाद यहाँ पर नीचे एक काम और करना है, ये ट्रिगर को पकड़ना है, क्योंकि अभी जब हम लगा देते हैं इसे तो हम यहाँ पर ट्रिगर करेंगे। अब ट्रिगर किस पेज पर और किस इवेंट पर होगा, अगर मैं ऑल पेजेस कर देता हूं तो इस वेबसाइट पर कोई भी पेज आएगा, किसी पेज पर विजिट होगी, अपने आप ये ट्रिगर होता रहेगा। तो सारे पेज की विजिट को उठाकर झोंकता रहेगा, बताता रहेगा कि हाँ देखो लीड आ गई, लीड आ गई, लीड आ गई। यू डोंट वांट दैट, आपको नहीं चाहिए ना ये। तो हम क्या करेंगे फिर यहाँ पर आ जाएंगे और इस पेज का, अपने इस पेज का यूआरएल उठाते हैं, Contact Us. हमें सिर्फ इस Contact Us पेज की विजिट चाहिए, राइट। एग्जैक्ट यूआरएल पूरा का पूरा ही कॉपी कर लेते हैं। चलो आ गए यहाँ पर, अब इनमें से कोई भी नहीं हमें चाहिए, हम यहाँ पर प्लस बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फिर से लगा लेते हैं कॉन्टैक्ट फॉर्म विजिट, ये नाम दे देते हैं इसको ताकि अगली बार ट्रैकर याद रहे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया page view, okay, page view को सिलेक्ट किया, ऑल पेज व्यू की जगह सम पेज व्यूज, ठीक है। सम पेज व्यूज क्या होंगे, ये पेज का यूआरएल पूरा उठा लिया हमने और पेज का यूआरएल इक्वल्स एग्जैक्टली ऐसा ही होना चाहिए, क्या ये, ठीक है, पेज का यूआरएल इक्वल दिस यूआरएल। तो जब पेज का यूआरएल ये होगा तभी ये अपने आप में टैग ट्रिगर होगा। सेव कर लिया मैंने, यहां पर सेव कर लेता हूं। इसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर देता हूं। सबमिट करना जरूरी है, इसको नाम दे देते हैं, ठीक है, नाम ये रहेगा वर्जन। पब्लिश बटन पर क्लिक कर देते हैं। गूगल का ज्ञान, sing like no one is listening, complain like we are not listening.
है ना, डन हो गया काम। अब ये यहाँ पर आप डन बटन पर क्लिक कर दें। अब जब भी आपकी इस ऐड पर कोई भी एक्शन लेगा यूजर, राइट, और वो आएगा आपके इस लैंडिंग पेज पर, और लैंडिंग पेज पर आने के बाद जब यहाँ पर अपना नाम डालेगा, ईमेल आईडी डालेगा, अपना फ़ोन नंबर डालेगा, सबमिट बटन पर क्लिक कर देगा, सेंड मैसेज बटन पर क्लिक कर देगा, जैसे उसकी लीड सबमिट हो जाएगी वो अपने आप Contact Us पेज पर जाएगा। Contact Us पेज पर जाते ही गूगल टैग मैनेजर को याद आएगा कि यार ये तो, ये तो मुझे ये इस टैग को फायर करना है। वो इस टैग को फायर करेगा। जैसे ही टैग को फायर करेगा यहाँ पर Google Ads के पास तुरंत ही इमीडिएटली इंफॉर्मेशन आ जाएगी कि भाई एक तो अभी विजिट हुई है। वैसे यहाँ पर फॉर्म सबमिट कॉन्टैक्ट विजिट, ये जो मैंने कन्वर्जन एक्शन बनाया बड़े लंबे चौड़े नाम वाला, यहाँ पर आपको इनएक्टिव दिखाई दे रहा है और ये ट्रबल शूटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अगर आपको भी इस तरह से अपने किसी पुराने कन्वर्जन एक्शन में इस तरह की प्रॉब्लम दिखाई दे तो यहाँ पर आप इनएक्टिव के ऊपर माउस होवर करें और ट्रबल शूट नाम के इस बटन पर क्लिक कर लें। ठीक है, इसके बाद इस कंटिन्यू बटन पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर विंडो में आपसे वेबसाइट का यूआरएल मांग रहा है जहाँ पर आपको एक्शन लेना है, तो आप अपने लैंडिंग पेज का यूआरएल यहाँ पर ऐड कर दें। कनेक्ट बटन पर क्लिक करें और अब आपका लैंडिंग पेज यहाँ पर ओपन होगा। अब यहाँ पर आने के बाद आपको एक्शन को कंप्लीट करना है। मैं ऐड कर दिया, इसके बाद मैं सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ और ये यहाँ पर इस Contact Us नाम की विंडो तक आ गया। ओके, इसे मिनिमाइज कर देते हैं। यहाँ पर कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं, ये जो इनएक्टिव वाला विंडो दिखाई दे रहा था वो हट गया, राइट। यानी कि अब Google Ads को कंफर्म पता लग गया है कि आपका जो कन्वर्जन एक्शन आपने सेटअप किया है वो सही काम करेगा और अब जैसे जैसे आपका ऐड यहाँ पर चलेगा वैसे वैसे यहाँ पर कन्वर्जन अपने आप ही कलेक्ट होते रहेंगे। कूल। सो आई होप कि अब आप Conversion tracking को अच्छे से यूज कर सकते हैं बिना किसी कंफ्यूजन के। आप आंख मूंद करके भी अगर गूगल एड campaign को सेटअप करेंगे तो Conversion tracking अपने आप सेट मिलेगी। मसल मेमोरी बना लेनी है Google Ads के अंदर, ताकि इधर उधर सोचना, वीडियो वीडियो देखने की जरूरत ही ना पड़े। आगे फ्यूचर में इस वाले को देखना पड़ेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में और Google Ads के किसी और इंपॉर्टेंट सेटिंग्स को जानते हैं, सीखते हैं, समझते हैं। तब तक keep learning, keep practicing. Thank you so much for watching this video. My name is Amit Tiwari from amittiwari.net and I will see you next time. Take care.